परिवहन विभाग के निदेशक कैप्टन जेम पठानिया ने कहा कि प्रदेश के प्रमुक परियटन स्थलों और बड़े शहरों को आपस में बेहतर परिवहन सुविधा से जोडने के लिए परिवहन विभाग नई पहल शुरू करने जा रहा है सुबे के सबी प्रमुक स्थलों के लिए इंटर सिटी परिवहन सेवा शुरू की जाएगी जिससे लोगों को धरमशाला से शिमला या अन्यस्थानों पर अपनी गाड़ी या टेक्सी करने के बजाए इन आधोनिक सुविधाओं से लेस बसों में जाने का अफसर मिल पाएग इसके लिए विभाग के निदेशक कैप्टन जेम पठानिया ने कांगरा जिला के चालकों एवं परिचालकों को रोड सेफटी को लेकर जाग रुक किया उन्होंने कहा कि इंटर सिटी सूपर डेलक्स बस सेवा में यात्रियों को अराम दायक सेवाय मोहिया करवाने का फोक विभागों, परिवहन, पुलिस, चिक्षा, स्वास्ते और लोग निर्मान के अधिकारी मिलकर काम करेंगे यह शेल प्रदेश में सडख हाथ से कम करने के लिए रोड सेफटी को एक कल्चर बनाने पर काम करेगा इसके तहत वर्क्शॉप नुकड नाटक वस्कूलों में व पुलिस और परिवहन विभाग को केंदर से मिलने वाला करोडों का फन भी अब शेड ही खर्च करेगा। सामने आया है कि करीब 95.04 फीसिदी हाथ से मानवे चूप के कारण होते हैं इसमें ओवर स्पीड, रेश ट्राइविंग, ड्रंक एंड ड्राइब, सीट बेल्ट एवं हेलमेट ना लगाना आदी कारण मुख्य हैं। के बजाए इसे कल्चर बनाना पड़ेगा, जिसके लिए उन्होंने समाज के सभी वर्गों से इस दिशा में सार्तक प्रियास कर सहोग देने का अहवान किया है। बेनिफिट होने वाला और किस तरह की चर्चा जो की गई है। हमारी रिजिनल ट्रांसपोर्ट अथार्टी की बैठिक थी, जो की हमारी साल में दो बार होती है। और इसमें बेसिकली इसका जो रोल है वो ट्रांसपोर्ट मैनेच्मेंट का है। पर आजिला गांगडा के। इसी तरह से हर डिष्टिक में हमारी आटी की बैठिक होती है। अभी जो हमारी बैठिक होई है, इसको हमने तीन भागों में बाटा था और तीन दिन में बाटा था। क्योंकि यहां पर डिष्टिक बड़ा है एजिनला जादा था। पहला हमने इसमें रोड सेफटी केमपेन जो था हमारा उसको हमने रोड सेफटी वरक्शाप में किया था जिसमें हमारे ट्रांस्पोर्टर्स थे उन सबी को हमने अपने साथ मिलाने वाला काम किया और साथ में उनको रोड सेफटी के बारे में जानका रही है इसके साथ हमारा दूसरा पिछले कल जो अजेंडा था उसमें हमारे एकविंजा रूट फिफ्टी वन रूट जो थे नए रूट उनको हमने लोगों को पर्मिट बाटने और उसमें हमारा जो भी प्रसीजर था उसके मताबक उनने फिफ्टी वन रूट को अलाट किया देखिए इसमें आज ज उसकी अबिलिबिल्टी जूरूरत से अगर आप देखें कि हमारे पास सो आदमी अगर ट्रेवल कर रहा है तो सिर्फ 30 से 40 लोग ही हमारी पब्लिक ट्रांसपोर्ट को यूज करते हैं उसका कारण ही है कि हमारे पास पॉब्लिक ट्रांसपोर्ट की क्वालिटी जो है उतनी अची नहीं है अगर बिकास आप जैसे जैसे एकानमी इंप्रूव हुई है उसके मताबिक लोगों के पास पैसा भी बढ़ा है अब मेरे को अगर शिम्ला जाना है तो मैं आप 10-100 रुपे की बजाए मैं 300 रुपे देने को त्यार हूँ अगर मेरे को प्रॉपर सुबिदा म जाओंगा या किसी भी टाउन में जाओंगा वहां पे पार्किंग की समय से भी है तो अगर मेरे को पब्लिक ट्रांसपोर्ट क्वालिटी की मिलती है तो उसमें मैं प्रेफर करूंगा कि मैं अपनी गाड़ी में ना जाके दूसरी उसमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जा मैं समयता हूँ इससे quality of life में काफी इजाफा होगा